Good afternoon students. आज मैं आपको आपकी लेस इंग्लिश बुक में जो शॉर्ट स्टोरीज है उसका थर्ड चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ, मोती गज म्यूटिनियर, जो किसने, जिसका ऑथर कौन है, Rudyard Joseph Kipling. तो ऊपर आपको हिस्ट्री दी गई है इस Rudyard Joseph Kipling की कि वो कब पैदा हुए हैं। He was born in 1865 and he was died in 1936। तो ये आप इसकी आपके पास बुक्स पड़ी हुई हैं तो आप उसकी ये हिस्ट्री पढ़ लेना। तो हमें सबसे पहले इस लेसन का मतलब देखना है कि म्यूटिनियर होता क्या है। मोती गज म्यूटिनियर जो लिखा हुआ है लेसन, उसका मतलब क्या है। मोती गज, मोती मीन्स पर्ल, मोती, एंड गज मीन्स हाथी। हाथी, गज जो है वो हिंदी नेम है हाथी का, प्योर प्योर हिंदी जो होती है उसमें हाथी को गज बोलते हैं। तो मोती गज म्यूटिनियर, म्यूटिनियर हो गया बागी, जो बगावत करता है। तो सबसे पहले हम लेस, प्री लेसन जो है आपका, प्री लेसन हम पढ़ते हैं कि प्री लेसन होता है ये जो छोटा सा आपको दिया गया है लेसन, इस लेसन में आप क्या पढ़ेंगे। A mutineer is a person who openly rebels against authority. ठीक है, म्यूटिनियर वो पर्सन होता है, वो इंसान होता है जो खुलम खुला बगावत करता है अपनी अथॉरिटीज के लिए, against authority. You must have read of soldiers rising in mutiny, but have you ever heard of an elephant? A mutineer is a person means who openly rebels against authority. जैसे कि आप लोग देखते हैं कि कभी कभार, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ कि अगर आपको स्कूल में आपकी क्लास के लड़के को किसी बेवजह किसी को डांट पड़ जाए तो आप सब उसके लिए खड़े हो जाते हैं। तो अथॉरिटी वहां पर हो गया स्कूल की एडमिनिस्ट्रेशन, और पर्सन हो गए आप, जो आप लोग बगावत करते हैं, ठीक है, उसके लिए खड़े हो जाते हैं कि इसको भाई सजा क्यों मिली। तो इसी तरह आपने तो ये सुना होगा कि एक सोल्जर राइजिंग इन म्यूटिनी, किसी सोल्जर ने, किसी सिपाही ने अपने लिए बगावत की हो, क्यों? अगर उसको छुट्टी ना मिली, मिले, मिलेगी अपने अफसर से तो वो बगावत कर देता है। तो इसी तरह क्या आपने कभी सुना है कि एक एलिफेंट जो है that becoming a mutineer? Well, this is the story of just an elephant. ये एक कहानी है जो किसकी है, एक एलिफेंट की है। His name जो है, उसका जो नाम है that is Moti Gaj. He is as intelligent as loyal and loving as any one of us. वो इतना समझदार था, इतना ईमानदार था और इतना प्यारा था जैसे हम सब लोग, हम में से कोई भी हो सकता है। येट ही रेबल्स, लेकिन फिर भी वो बगावत करता है। क्यों करता है? Read the story and find out why he becomes a mutineer, what he does and how he ceases to be a mutineer. कैसे वो म्यूटिनियर बनता है और क्यों वो म्यूटिनियर बनता है, उसने वो क्या करता है, what he does, वो क्या करता है, and how he ceases to be a mutineer, और वो म्यूटिनियर क्यों बनता है। ठीक है, तो लेसन की शुरुआत हम करते हैं।
Once upon a time there was a coffee planter in India who wished to clear some forest land for coffee planting. क्या बोलते हैं कि एक बार एक बार क्या हुआ कि इंडिया में, आपको ये तो पता है कि इंडिया जो था वो पहले अंग्रेजों के अंदर था, अंग्रेजों का गुलाम था। तो एक कॉफी प्लांटर था। कॉफी प्लांटर मीन्स वो कॉफी के बाग लगाता था, कॉफी कॉफी के बागान लगाता था। वो चाहता था कि वो एक जंगल का हिस्सा जो है वो कॉफी प्लांटिंग के लिए वो खाली करे, ठीक है। तो उसके लिए वो काफी चाहे उसको वो पेड़ काटने थे वहां पर, तब जाके वहां पर वो कॉफी की फसल लगा सकता था। When he had cut down all the trees, the stump still remained. The planter hired elephants for stump clearing. तो इस तरह से क्या हुआ, when he had cut down all the trees, उसको सारे पेड़ तो उसने कटवा डाले, लेकिन उनके स्टंप्स जो उनका जड़ होता है वो उधर ही रह जाता है। आपको तो पता ही है कि जब हम एक पेड़ उखाड़ते हैं तो उसकी जो जड़ें होती हैं वो कितनी मजबूत होती हैं, that can not be removed easily. तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से उसको कोई लोग चाहिए थे। The planter hired elephants for stump clearing. तो उस प्लांटर ने क्या किया, उसने कुछ एलिफेंट्स जो है वो किराए पर ले लिए। किस लिए? स्टंप क्लियरिंग के लिए। जो स्टंप्स हैं, पेड़ों की जो जड़ें हैं, पूरा मतलब मोटा तना जो होता है उसको उखाड़ने के लिए उसने हाथी खरीदे, हाथी किराए पर लिए। The very best of all the elephants belongs to the very worst of all the drivers or mahouts, and this superior beast name was Moti Guj, which means the pearl elephant. ये मैंने आपको पहले भी बताया। जो सबसे अच्छा, वेरी बेस्ट जो था, सबसे अच्छा एलिफेंट जो था वो किसके पास था? सबसे वर्स्ट ड्राइवर, सबसे जो बुरा, सबसे खराब ड्राइवर जो था, हाथी का जो ड्राइवर होता है उसको उर्दू में हम या हिंदी में हम उसको महावत बोलते हैं, और यहाँ पर भी उसको बोला गया है महावत, ठीक है। तो वो बहुत ही खराब था। खराब किस लिहाज में था? वो जो भी कुछ कमाता था वो आप आगे पढ़ेंगे, वो क्या करता था उस हाथी के साथ और कैसे उस हाथी के साथ वो अपनी जिंदगी गुजार रहा था। And this superior beast name was Moti Gaj. और इसी सुपीरियर बीस्ट जो ये बड़ा बारी बरकम सा हाथी था, बहुत बड़ा हाथी था, वो जंगली हाथी था, और उसका नाम था मोती गज, जिसका मतलब मैंने आपको पहले ही बताया, पर्ल एलिफेंट, मोती जैसा हाथी। He was the absolute property of his mahout Disa. और उसका जो ड्राइवर था, उसका जो महावत था, डीसा, ठीक है। So Disa was a foolish drunkard. When he had made much money through the strength of his elephant, he would get extremely drunk and give Moti Gaj a beating with a tent peg over the tender nails of the four feet. तो इस तरह क्या हुआ, डीसा जो था वो एक बेवकूफ ड्रंकार्ड, ड्रंकार्ड मीन्स पियकड़ मीन्स जो शराब पीता रहता हो। तो जब भी उसके पास बहुत सारा पैसा आता था, अपने हाथी की मदद से वो क्या करता वो अपने हद, बेहद शराब पीता था और फिर क्या करता था, अपने हाथी को मारता था। Beating with a tent peg. Tent peg means आपने देखा है जैसे घोड़े को चलाने के लिए एक चाबुक सा होता है हाथ में वैसे ही उसके लिए एक पतली लोहे की तार जैसी होती है, उससे वो उस रॉड से उस अपने हाथी के आगे जो पंजे होते हैं पैर के, उसके ऊपर मारता था। वो इतने सॉफ्ट होते हैं। तो वो बेचारा Moti Gaj never trampled the life out of Disa on these occasion लेकिन मोतीगज जो था, उसने कभी भी ये नहीं सोचा कि वो डीसा की ज़िंदगी से चले जाए, जब भी उसके साथ ऐसा होता था। He knew that after the beating was over Disa would embrace his trunk and and weep उसको पता था कि डीसा जब भी उसको आ, मारेगा उसके बाद वो क्या करेगा उसकी सूंड ट्रंक जो है ट्रंक यहाँ पर देखो ट्रंक कितने मीनिंग्स आते हैं। एक ट्रंक हो गया जिसमें आप कपड़े रखते हैं एक ट्रंक आ गया पेड़ का तना और ये वाला ट्रंक जो है ये हाथी की सूंड है ठीक है? तो वो हाथी को पता था कि जब वो मुझे मारेगा उसके बाद वो मेरी सूंड पकड़ेगा मुझे गले से लगाएगा और रोएगा। He would call him his love and give him some liquor which Moti Gaj was very fond of उसको पता था कि मैं उसको, ये मुझे अपने बड़े प्यार से बोलेगा, प्यार से पुचकारेगा, मुझे बड़े प्यार देगा और बाद में मुझे कुछ लिक्वर देगा जो वो पीता था which Moti Gaj was very fond of जो मोतीगज को बहुत अच्छा लगता था पीना। मे बी वो गन्ने का जूस हो या और कोई लिक्वर हो तो वो उसको बहुत अच्छा लगता था पीना। सो, इस तरह से हम दूसरे पैराग्राफ पर पूछते हैं। Moti Gaj and Disa worked hard Disa sat on Moti Gaj neck and gave him orders so इस तरह से क्या हुआ? डीसा ने जो भी उसको खाने को मिलता था वो उसको दे देता जो उसको अच्छा लगता था। लेकिन अगले दिन फिर से डीसा क्या करता था वो काफ़ी मेहनत करते थे। दोनों मिलकर बहुत मेहनत करते थे। डीसा उसकी गर्दन पर बैठ बैठ जाता मोतीगज की गर्दन पर और उसको वो ऑर्डर्स देता। फिर मोतीगज क्या करता बाकी हाथी भी काम करते बट ये बहुत ही अच्छा काम करता था जिसकी वजह से इसको काफ़ी अच्छी तनख्वाह भी मिलती थी। तो डीसा उसके ऊपर गर्दन पे बैठ के उसके कांधों के ऊपर लाते मारता था, फिर इस तरह से वो उसको शाम को फिर खाने को दे देता था, फिर खुद भी पीता था और गाने गा गा के उसके साथ वो शाम को सो जाता था। तो और मोतीगज इसको हफ़्ते में एक बार नदी पर भी ले जाता था, ठीक है, वो क्या करता था, उसको नहलाता था अच्छी तरह, उसको क्वायर स्वैब से, वो बूरे से उसको नहाता था, ईंट से उसको रगड़ता था, वो कभी भी उसको, और वो समझ जाता था, हाथी जो है मोती गज जो है वो डीसा के हर एक ब्लो, जब भी वो उसको पीछे से कंधे पे मारता, पीछे से बैक पे मारता तो उसको पता लग जाता था कि मेरे को टर्न करना है, मेरे को अब दूसरी साइड से नहाना है। इस तरह से वो उसको नहाता था, ठीक है। और उसके हर एक सफा मतलब कान साफ करता था, आंखें साफ करता था, पैर साफ करता था और उसको बहुत केयर करता था। फिर क्या करते थे, दोनों उठ के, दोनों नहा धो के फिर वो अपने वापस अपने काम पे चलते थे। तो इस तरह से क्या हुआ, इस तरह से वो अपनी जिंदगी, it was a peaceful well paid life till Disa felt the turn of the desire to drink deep. The life amount of liquor that he got did not satisfy him. तो इस तरह से वो उसको सेटिस्फाई, मतलब वो डीसा जो भी शाम को आता था, एक बोतल पी लेता था, दो बोतल पीता था, लेकिन उसको सेटिस्फेक्शन नहीं होती थी, उसको तसल्ली नहीं मिलती थी। तो इसलिए उसने क्या सोचा, उसने कुछ प्लान सोचा कि मैं किस तरह से छुट्टी अपने मालिक से छुट्टी लूंगा, ठीक है। तो ये नेक्स्ट लेसन में आपको मैं इसका आगे वाला हिस्सा पढ़ाऊंगी, तब तक आप ये पढ़िए और इसके जितने भी टफ वर्ड्स हैं उनको अंडरलाइन करके आप उनके मीनिंग उनके मीनिंग्स डिक्शनरी पर ढूंढिए, ठीक है। Okay, good day.